Hi friends, welcome to my channel Medihut. And आज हम रिव्यू करेंगे एट्रेक्स सिरप के बारे में। क्या इसका यूज़ है, क्या डोज है एंड क्या साइड इफ़ेक्ट है, सब कुछ जानेंगे आज हम इस वीडियो में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर दें एंड सब्सक्राइब कर लें। बात करते हैं एट्रेक्स सिरप के बारे में, जो कि इसका ब्रांड नेम है एंड कंपनी की बात करें हम तो ये डॉक्टर रेड्डी कंपनी द्वारा बनाया जाता है और ये काफ़ी सारे ब्रांड नेम से भी आपको मार्केट में मिल जाएगा, जैसे कि मेनकाइंड कंपनी के द्वारा हाईकॉप सिरप बनाया जाता है। एंड अब बात करते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में कि इसके अंदर साल्ट क्या पाया जाता है। तो इसके अंदर hydroxyzine पाया जाता है जो कि 10 मिलीग्राम में होता है। अब बात करते हैं इसकी एमआरपी के बारे में, तो ये आपको सौ रुपये का हंड्रेड एम एल की एक बोतल मिल जाती है जो सौ रुपये में आपको कहीं भी आसानी से मिल जाएगी। एंड बात करते हैं इसकी जो इसके अंदर hydroxyzine पाया जाता है, ये क्या होता है। ये एक एंटी हिस्टामिक या एंटी एलर्जिक Drug होती है। यानी अगर बात करते हैं इसके यूज़ के बारे में कि इसका यूज़ हम कहाँ कहाँ कर सकते हैं। ये स्किन में अगर कोई इन्फेक्शन हो रहा हो, allergy हो रही हो, में यूज़ किया जाता है। जैसे कि अगर बच्चे के हाथ में या पैर पे चकटे से हो गए हैं या छोटे-छोटे दाने हो गए हैं, मतलब allergy किसी भी तरह की फंगल इंफेक्शन है, तो उन सभी सिचुएशन में डॉक्टर आपको लिख सकता है। अब बात करते हैं इसकी किसको एक बार देने के बाद कितनी देर बाद कित मतलब कब तक नहीं देना चाहिए। तो इसके हाफ टाइम की बात करें तो ये अगर आप एक बार दे देते हो तो कम से कम 20 घंटे तक ये देनी नहीं चाहिए, क्योंकि ये 20 घंटे तक हमारी बॉडी में वर्क करती है। बात करते हैं इसकी एक्सक्रीशन के बारे में कि ये बाहर कैसे निकलता है। तो यूरिन के द्वारा ये बाहर निकलता है। एंड क्लास की बात करें तो ये एंटी हिस्टामिन की फर्स्ट जनरेशन की, जैसे कि लिवोसिट्राजिन होती है या सिट्राजिन होती है, तो सेम ये उसी तरह की एक hydroxyzine पाया जाता है। अब बात करते हैं कि ये कार्य कैसे करता है, मतलब काम कैसे करता है। ये क्या करता है, हिस्टामिन को जाकर ब्लॉक कर देता है, जिससे कि allergy में allergy से रिलेटेड कोई भी दिक्कत फिर नहीं होती है। बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में कि इसके साइड इफ़ेक्ट क्या-क्या हो सकते हैं। नॉर्मली इतने ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट नहीं होते हैं, पर आप एक बार अगर आपने ज़्यादा ओवरडोज दे देती है जब भी उस सिचुएशन में ही कुछ साइड इफ़ेक्ट देखे जाते हैं, जैसे कि ईचिंग हो सकती है बच्चे को, या स्वेलिंग आ सकती है, इन्फ्लामेशन हो सकती है, या इससे इसे देने के बाद एक सबसे बड़ा साइड इफ़ेक्ट यह है कि बच्चे को थोड़ी नींद भी आ सकती है। एंड बात करते हैं इसकी सावधानियों सावधानियों के बारे में, किसके हमें क्या-क्या सावधानियाँ रखनी चाहिए जब भी हम इस दवाई को दें। सबसे पहले तो आप एक बार इसकी एक्सपायरी चेक कर लें देने से पहले, एंड एक बार इसकी एक्सपायरी चेक कर लें। एंड जब भी आप बच्चे को दें, जितना आपको डॉक्टर ने लिखा है आप केवल उतना ही दें। एंड बात करते हैं इसके, बस और कुछ ज़्यादा इसके साइड इफ़ेक्ट या और कुछ नहीं, मैंने आपको इसके use, dose and side effect सब कुछ बता दिए। I hope you like this video. Thank you for watching this video.